हलो दोस्तों, वेलकम अगेन, अपन पढ़ रहेते हैं हिंदी व्याकरण, आज का टोपिक रहेगा उपसर्ग, इसे पढ़े अपने संग्या सरण नाम वी सेशन पढ़ लिए हैं, संदी समास भी पढ़ लिए हैं, इसलिए आप डिस्क्रिपिशन में जाकर वेब वीडियो भी देख सकते हो, आज का टोपिक स्टार्ट करते हैं उपसर्ग, उप और सर्ग, दो सब्दों से मिलकर बना है उपसर्ग, इसमें कोशन किष्ट किस तरह से आते हैं, निम लिकित में से संस्क्रित का उपसर्ग कोण सा है, कोई सब्द दे देंगे आपको दुर व्यावार, सद Anग रदर कितने उफसर्ग लगया है ने लिकित में से वह सब्द बताईocy है जिसमें दो से अधि उपसर्ग लगया है इस प्रकार के कोशन पुछे जाते हैं तो उफसर्ग कि कैते हैं सर्ग का अर्थ उत्ता मूल सब्द, और वे सब्दांस, जो सब्द के पहले जुड करें, आगे जुड करें, सब्द का अर्थ परिवर्तित करता है, उसे उपसर्ग कहते हैं, वे सब्दांस, जो सब्द के आगे जुड कर अर्थ परिवर्तित करते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, उपसर्ग, उपसर्ग, स हंदि और विद्यसी मोशली कौन कौन से शंस्क्रित हंदि और विद्यस गत्ने आद सवस्कृत मंत कित वपसर्ग माने गई हैं तो आमसर वोग औगा 22 संस्ग्रित में कितने वपसर्ग होते हैं 22 विदुरसुनेbesव्वरंग निगह Tina आव निरनीसत, विदूर, सुनी अति, प्रती, गिनो, उप परी, उत दूसमाद, एक एक उपन देखेंगे, प्रै, जैसे हार सब्द के आगे प्रै लगाया, तो क्या बन गया प्रहार, सब्द के अर्थर में परीवर्टित हो गया, प्रै प्लस बल, प्रै प्लस योग, प्रै उपसर्क से कौन कौन से बने है प्रहार प्रबल प्रयोग परा जय का अपोजिट हो गया परा जय अधिन परा प्लस अधिन पराधीन अनू जय का मतलब होता जर्म लेना अनू यानि बाद में अनूज जो बाद में जर्म लेता हुए अनूसरन फोलो करना अनूसरन संसार संद संसार संदनयोग संदी में पड़ा था अपने वेंजन संद Sanders संसार संयोग हो गया समका अव अवगून अउसाद अपी अपीतु अपिदान अभी अभीमान अभिवादन अप मन अपयस निर निर्बल निरपराद वीविदेस विवाग दूर चार दूर जन यह अपने 11 उप्सरक्ट देखे संस्कित वाले ओसी अILY किस साथ लगा हुआ अधि प्रीच प्रीय प्लस अति अति धन अदिक कोंशी संधी यह तंद अतिक प्रति वर्ष प्रति दिन अधिकार अधिशेस आदेश, आहार, उद, उदार, उच्चा, उप, उपहार, उपवास, नी से बना निवारण, निसेद, परी, पलस आवरण, परियावरण, परिवर्तन, सू, योग्य, सूलब, स्वय, स्वतंत्र, स्वदेश, इसी प्रकार निस, अब ध्यान रखना यापर से यह आया लेकिन स से और से, किसके अकोडिंग चेन होता है, संदी के अकोडिंग, निश्फल, निस्टेज, तो अपने देखे, संस्कृत के बाईसी उपसर्ग, प्रेपरा अनुसम अव अपी, अभी अप, निरवीदूर, अतिपर्ति, अदिया, उद, उप, नी परीशूस्वय, और निस, य इसके अलावा हिंदी के उपसर्ग, ए लगाया अटल और ए सपल, सपल का उल्टा हो गया, ए सपल, अन, अनपड, अनमोल, उन, यानि एकम, उन साथ, उन चास, पचास में एकम, साथ में एकम, कू अनि बूरा होता है, कपूत, कू मार गे, से यानि अच्छा, सपूत, बरपेट, परपूर, चो, ती, दू, दू का मतलब दो, ती का मतलब तीन, चो का मतलब च्यार, चो रहा, चो मासा, ती रंगा, ती माही, दू रंगा, दू नाली, दू नाली बंदूक, परहित, परकाज, बिन, बिन देखा, बिन खाया, चिर, चिरकाल, चिरन जीवी बहु मुल्य बहु वचन सहय योग सहगामी स्वय उपसर्ग लगके स्वयदेश और स्वयभाव विदेशी उपसर्ग अपन इसे उर्दू के उपसर्ग भी कह सकते हैं अल अल्विदा अल्बेला ना नालायक नापसंद एन एन वक्त एन मोका ला लाचार लापता कम कमजोर कमसिन हम हम सपर हम राज गेर लगा कानून के आगे गेर कानूनी गेर हाजिर खुष मिजाज खुष कबरी बेचारा बेचन हर गड़ी हर वक्त हर समय सर लगा दार के आगे सरदार कार के आगे लगा तो सरकार कार के आगे सर उपसर्ग लगाया क्या बन गई सरकार हेड हेड लगता है हेड मास्टर हेड बोई हेड गर्ल सब सब इस्पेक्टर सब कमेटी हाप हाप पेंट हाप सट जनरल मेनेजर जनरल सेक्रेटरी इसमें उर्दू के उपसर्ग और भी जो बार से लिए गए वो उपसर् के अंदर अपने कौन कौन से देखे अल ना एन ला कम हम गेर खुस बे हर सर हेड सब हाफ और जनरल जितने भी इंपोर्टेंट थे विदेशी उपसर्ग वो भी अपने कर लिया हिंदी उपसर्ग थे अब देखो कोशन के से आता अपने को सब्द दे दिया दुर व्यवार तो कि और अलग हो गिया हार अलग हो गया मतलब टीन उपसर्ग लगेर ऐ परत्याशित अब दन परती बाज कोसिशन आएक आएगा एफ प्रत्याशित में मूल सब्द कौनसा है तो आंसर विदे अपने क्वीडिये वीडियो प्रत्याई को ऑस एक ृप्रति और देखेंगे त उपसर्ग वह सब्द जो वह सब्दांस जो सब्द के पहले जुड़कर अर्थ में परिवर्टित करते हैं उन्हें उपसर्ग कहते हैं सर्ग यानि मूल सब्द उपसर्ग कौन-कौन से देखे हैं हिंदी के संस्कृत के हैं और विदेशी संस्कृत में कितने उपसर्ग होते है 22 हिंदी में हिंदी में अपने जितने भी इन्पोर्टेंट थे देखे ए अटल एसपल अन अनपड अनमोल बहुत सारे उधारन वहते लेकिन अपन बेसिक समझने के इसाफ से दो दो उधारन हर उपसर का लिखा अन अनपड अनमोल उन उन्सट उन्चास कू कपूत या कू मारग सह या सू सपूत या सज्जीव इसी प्रकार बरपेट बरपूर चोराहा तीरंगा दूरंगा परहित परकाग बिन उपसर्ग से बिन देखा बिन खाया चीरकाल चीरंजीवी बहु से बहु मुल्य बहु वच सह से सहयोग, सहगामी, स्वैदेश, स्वैबाव, विदेशी उपसर्ग या इसमें उर्दू के बी अल विदा, अल बेला, ना से हुआ, ना लायक, ना पसंद, एन से, एन वक्त, एन मोका, लाचार, ला पता, कम से कम जोर, कम सिन, हम सपर, हम राय, गेर से, गेर कनूनी, और गेर हाजिर खुश उपसर्ग लगा कि अपने बनाया, खुश मिजाज, खुश कबरी, बे उपसर्ग लगा कि बेचारा, बेचियन, हर गड़ी, हर वक्त, सर, सरदार, सरकार, हेड मस्टर, हेड बोई, हेड गल, सब इस्पेक्टर, सब कमेटी, हाप पेंट, हाप सेट, जनरल मेनेजर, सेक्रेटरी, उपसर्ग में इतना ही, एक बार आप वापिस देखेगा, और जितने भी बुक में और उधारन है, उन्हें आप सोल कीजेगा, आपको उपसर्ग समझ में आ जाएगा, इसमें कोशन यही आता है, कि भर पेट में कौन सा उपसर्ग लगा हुआ है, अलवीदा म कोशन पूचे जाते हैं, या फिर संदी से रिगार्डिंग भी कोशन आ सकता है, जैसे अपर ने देखा था, यहाँ पर संदी है, विववार में, और यहाँ पर भी देखा था, बहुत सारी सब्दों जिसमें संदी थी, सम संसार, सम उपसर्ग कहा गया, जैसे संसार, परियावरण, तो संदी से भी कोशन आ सकता है, उपसर्ग से भी आ सकता है, इसलिए आप पढ़िए इनको, थैंक्स पूर वोचिंग, वंदे मातरम, जैहिन, जैवारत